नमस्कार दोस्तों, भगवान शिव को प्रदोश का व्रत अतिन्त प्रिय है। कहते हैं कि भगवान शिव की क्रपा पाने के लिए हर महा में पढ़ने वाले प्रदोश के व्रत को रखना चाहिए। बताते हैं हर महा में दोनों पक्षियों की त्रियोदिशी तिथी को प्रदोश का वरत रखा जाता है इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती जी की पूजा विधी विदान से की जाती है दोस्तों हिंदू पंचान के अनुसार हर महीने की कृष्ण और शुक्ल पक्षियोदिशी तिथी को प्रदोश का वरत मनाया जाता है इस प्रकार पोश महा में कृष्ण पक्षियोदिशी तिथी 31 दिसंबर को है इस दिन भगवान भोले नात और माता पार्वती जी की पूजा अर्चना की जाएगी ऐसी मानिता है कि इस व्रत को करने से व्यक्ति के सभी पाप दूर हो जाते हैं और व्यक्ति का जीवन निर्मल हो जाता है इस व्रत कथा का पाठ और श्रवन करने से व्यक्ति के सभी पाप मिठ जाते हैं इस बार शुकरवार को प्रदोश का व्रत पढ़ रहा है अत्य है ये शुक्र प्रदोश का व्रत कहलाएगा इस व्रत को करने से विवायत इस्तरियों को सोभाग्य के व्रद्धी होती है साथ ही दोस्तों पती की लंबी आयू हेतू शुक्र प्रदोश का व्रत करने की सला दी जाती है आईए दोस्तों अब हम आपको सुनाते हैं प्रदोश के व्रत के कता प्राचीन समय की बाद है एक ब्रामनी पती की मृत्यू के बाद अपना पालन पोशन बिक्षा मांगर करती थी एक दिन जब वह बिक्षा मांगर लोट रही थी तो उसे रास्ते में दो बालक रोती हुए मिल गए उन बालकों को देखकर ब्रामनी को दया आ गई वह उन बालकों को पास जाकर बोली तुम दोनों कौन हो और कहां से आये हो तुम्हारी माता पिता कौन है लेकिन बालकों ने कोई उत्तर नहीं दिया ये देख ब्रामनी बालकों को अपने घर ले आई जब दोनों बालक बड़े हुए तो वह एक दिन ब्रामनी दोनों बालक को लेकर रिशी सांडेलिय के आश्रम गई जहां रिशी सांडेलिय ने कहा कि देवी ये दोनों बालक विधर्ब के राजकुमार है गंदर्व नरेश के अक्रमन से इनके पिता का राजपाट शीन गया है उस समय से ये बालक बेघर हो गये है तब ब्रामनी ने पूछा हे रिशिवर इनका राजपाट वापस कैसे मिलेगा आप कोई उपाय बताएं और इनके कस्ट किस तरह से दूर होंगे तब रिशी सांडीलिय ने उन्हें प्रदोश कवरत करने की सला दी रिशी के कहे अनुसार ब्रामनी और राजपुमार ने विधिवत प्रदोश कवरत किया कालांतर में एक दिन बड़े राजपुमार की मुलाकात अंशुमती से हुई दोनों एक दूसरे को चाहने लगे उस समय अंशुमती के पिता ने राजपुमारों की सहमती से दोनों की शादी करा दी इसके बाद दोनों राजपुमार ने गंदर्ब सेना पर अकर्मन कर दिया इस्त युद में अंशु मती के पिता ने राजकुमारों की मदद की युद में गंदर्ब नरेश की हार हुई इस वज़े से राजकुमारों को पुन्हे विधर्ब का राज मिल गया तब राजकुमारों ने गरीब प्रामनी को भी अपने दर्बार में विशेश स्थान दिया प्रदोश व्रत के पुर्ण्य प्रताप से ही राजकुमार को अपना राजपाट वापिस मिल गया और ब्रामनी के दुख दूर हो गए अतह प्रदोश का व्रत का विशेश महत्व है इसलिए दोस्तों मानेता है कि इस व्रत को करने से व्यक्ति को धन, संपती, सुख, साधन, आदिप्राप्त होता है इसके साथ ही इस व्रत को करने वाले को सोभा के साली समझा जाता है कहते हैं कि इस व्रत को करने से जीवन में आ रही हर प्रकार की परिशानियों से भी छुटकारा मिल जाता है धर्निवाद दोस्तों हमारे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले